स्ते में स्वीटर की डिजाइन बोताने जारी है यह देखी बहुती सुन्दर डिजाइन है और जाली वाला डिजाइन है आप किसी भी परकार की तरह स्वीटर में आप डाल सकते हैं यह जाली वाला है डिजाइन और बीच में देखी अच्छा लग रहा है बटन जैसा डिजा यहां पर जाली दे देंगे और तीन फंदा इस तरह से हम बीन लेंगे तीन फंदा बीन लिये हैं और यह जो फंदा है इस तरह से हम फंदे को गिरा आ लेंगे आगे धागा लेंगे यहां पर एक जाली दे देंगे और उसी तरह हम तीन फंदा बीनेंगे तिन फंदा बीन लेंगे और यहां एक फंदा हम गिरा लेंगे तो यहां पर एक जाली हम जो दिये हैं एक दो तीन तो यह बुरावर फंदे हो गया है एक फंदे हम गिरा लेंगे तो यह बुरावर फंदा हो गया है आगे धागा लेंगे उसी तरह हम तीन फंदे बीनेंगे गिरा लेंगे आगे धागा लेंगे उसी तरह तीन फंदा बिनेंगे उसी तरह आगे धागा लेंगे यहाँ पर एक बिना दो बिना तीन बिन लेंगे यह फंदा हम इस तरह से गिरा लेंगे यहाँ जो फंदा दो फंदा है दोनो फंदा बिन लेंगे अब उल्टी के तरफ हम पूरे फंदा हम उल्टा बेंदे में पूरा फंदा इस तरह से बेंदे में अब पूरे बिल्लिया यहां यह फंदा हम उतार लेंगे और दो फंदा हम बिल्लिया यहां जो गाठ हम बान ही यहां पर इसके बीच में जाले देंगे तो यह फंदा बिल्लेंगे और यहां पर आगे धागा लेंगे और यहां जाले देंगे यह तीन फंदा भी लिदेंगे, यहाँ जो बीच में जाली दिये हैं, तीनोपंदा विल लिदेंगे. विल लिए है, इसी ततरह हम एक लाटा बाहन से, आगे धाड़ा लेंगे, और इसके जो घाट के बीच में हम जाली देंगे, तेहां पर एक जाली दे दिये हैं और ये बिन लिए तीन फंदा इस तरह सुटार लेंगे तीन फंदे तीन फंदा के एक गिरा लिए तो ये एक दो और ये जाली तीन फंदा हो गया है आगे धागा लेंगे उसी तरह हम जाली देंगे और तीन फंदा बिन लेंगे आगे धागा लेंगे, जाली दे देंगे हाँ, एक बिना, दो बिना, तीन बिन लेंगे ये फंदे को इस तरह से लेंगे और गिरा लेंगे और यहाँ पर नहीं देंगे जाली और ये तीनो फंदा बिन लेंगे एक साथ 1-2,1-3 फंदा बीन लेए अब मुल्टा के तरह पूरा फंदा हम बीन लेए अब अब एक फंदा बीनेंगे उतार लिये हैं एक जो यहाँ 2 फंदा एक फंदा बीन लेंगे यहाँ पर जाले देंगे और तीनो फंदा बिन लेंगे, एक बिना, दो बिन लेंगे, यहाँ जो गाठ जो बान ही यहाँ पर, जो यह दो फंदे हैं, इसके बीच में जाले देंगे, पहला फंदा बिन लेंगे, पहले यह जो हम, इस तरह से उतार लेंगे, इसके बीच में जाले देंगे, इस तरह से, तीन फंदा बिन लेंगे उसके ये फंदा उला उतार लेंगे आगे धागा लेंगे एक बिना दो बिना तीन बिना तो ये जो जाली दिये हैं जाली नहीं लेंगे इसके बगल का जो फंदे हैं ये वाला फंदा हम इस तरह से उतार लेंगे अब यहाँ पर चार फंदा बच्चा हैं अब यहाँ पर यह डिजान पर रेगी तो आगे लेली धारा यहाँ पर जाली देंगे रेक बिना दो बिना तीन बिना उस्तर से यह फंदा उतार लेंगे यह वाला फंदा बिन लेंगे उल्टा के तरफ हम पूरा फंदा बिन लेंगे उल्टा अब यहाँ पर तीन फंदा बिनेंगे एक फंदा उतार लिया एक बिना यह तीन फंदा बिन लेंगे और यह बीच का जो गाठ है एक फंदा यह बिन लेंगे उसके बाद यहाँ पर जाले देंगे तीन बिन लिया इस तरह सुतार लेंगे फिर आगे धागा लेंगे उसी पर हम तीन फंदा बिनेंगे अब यहाँ पर पाच फंद देंगे तो आगे धागा लेंगे एक बिनेंगे दो बिनेंगे तीन बिनेंगे अब यह वाला फंदा हम इस तरह से उतार लेंगे एक दो नो फंदा बिन लेंगे तो देखिए डिजान पूरी बन गई है देखने में सुन्दर लग रहा है और बिनने में भी आसान है और डिजान जल्दी भी बिनाता है तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद है